नमस्कार स्वादि स्पोर्ट्स में आपका स्वावत है आज हम जट पट बनने वाला लड्डू बनाएंगे यह असानी सिघर पर तुरत बन जाएगा चलिए इसे बनाना सुड़ करते हैं सबसे पहले हम एक पैन लेंगे उसमें एक कटोरी चीनी डालेंगे उसी कटोरी से आधा कटोरी से क्यम पानी डालेंगे अब इसका भूरा तयार करेंगे यह देखिए हमने यहाँ पर भूरा तयार कर रहे हैं हमारा भूरा बनने के लिए रेडी हो चुका है अब उतारने समय देंगे हमें सब्सक्राइब करना को गया अद्धिय में जाएगा ऑची तरह से सुखD जाएगा तो कम अचीफ करने मेन धेला रह एकका अगे डालेंगे उसमें एक कटोरी विशन डालेंगे अर听 अच्छी तरह से हम धीमा आज मे भूनेंगे फ्लेम को एकदम डो लो गी डालेंगे हैं हमने टोटल एक कटोरी घी ली थी उसमें से थोड़ा सा गी बचा कर रखे हैं कि देखिए हमारा बेशन कितना अच्छा कलर आ गया है बेशन में इसको अच्छी तरह से हम भूनेंगे यह धीरे धीरे भूनने से इसमें अपने आप गी छोड़ देता है यह देखिए कितना अच्छा गी छोड़ दिया है हमारा बेशन अब भून चुका है अब अपने गेस को हम बंद कर देंगे और इसमें थोड़ा सा पानी का छीटा डालेंगे पानी का छीटा डालने से क्या होता है कि लड़ू दानेदर बनता है गरम में ही डालेंगे थंडा होने पर नहीं और इसको अच्छी तरह से हम मिलाएंगे मिलाने के बाद इसको हम एक साइड में रग नहीं थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब इसमें हम अपने भूरा को मिलाएंगे ध्यान रहे कि ज्यादा ठंडा नहीं रहे हाथ से चुने लाइक रहे तिक हम अपने भूरा को भी इसमें हम मिला देंगे अच्छी तरह से इसको हम मिला देंगे, भूरा देने से बहुत ही अच्छा लड्डू बनता है, अब इसमें हम एक चमच इधाची पॉड़र डालेंगे, और थोड़ा से यहां खरबूश के बीच को डालेंगे, यहां हमने खरबूश के बीच को रोष्ट कर लिया है, रोष् हमें अपर सारे लड्डू को इसी तरह से तयार करेंगे, अगर लड्डू बन करके तयार है, अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप इसे जरूर लाइक करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद